Hello everybody, welcome to Mystic World 11.11. ये आप लोगों की pick a card reading है और आज हमारा topic है Their current feelings, thoughts and next action. So आपके person इस present time में आपके लिए कैसा feel कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं और next वो क्या करने वाले हैं, आगे क्या होने वाला है, ये सब कुछ हम जानेंगे. So चाहे आपकी जो भी situation है आपके partner के साथ, ये reading सब के लिए open है, और ये बिल्कुल timeless reading है, जब भी आपकी नजर से गुजरेगी, आपका उस वक्त का message होगा. So शुरुआत से पहले, मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि Cards, possibilities बताते हैं, आपकी final destination, safe divine source को पता है. Safe divine source को पता है, कि finally आपकी life में क्या होना है. इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाख को open रख कर इस reading को देखना है. इसके इलावा, मेरे जितने भी subscribers हैं, thank you so much, आप सब लोगों के प्यार और support के लिए, I truly, deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए है मेरे चैनल पर, आपने भी इसको subscribe करना नहीं भूलना है, पसंद आए तो like भी कर दीजेगा और share भी कर दीजेगा. अब हम start करते हैं, आपके पास तीन options हैं, option number one है A to I, option number two है J to R, option number three है S to Z. इन तीनों में से जहां पर आपका या आपके partner का name initial आता है, उसी में आपकी reading है, यानि नाम का पहला letter. आपकी मर्जी है, आप अपने नाम के पहले letter से देखना चाहते हैं, या आपके partner के. So बाकी लोगों के लिए तीन cards हैं, इन में से आप चूज कर सकते हैं, So option no.1 है Ace of Cups, Option no.2 है Ace of Pentacles, Option no.3 है Ace of Wands. So देख लिजिए, 1, 2, 3, तीनों के time stamps description में हैं, skip करके आप अपना answer देख सकते हैं, अगर आप 2 देखना चाहते हैं, तीनों देखना चाहते हैं, कोई problem नहीं, जैसे आपकी intuition आपको guide करती है, वैसे आप selection कीजिएगा, मैं start करूँगी option no.1 से, जिन लोगों ने option no.1, यानि कि A to I select किया था Ace of Cups के साथ, यह आपकी reading है, और हम देखेंगे कि आपके person की current feelings, उनकी thoughts, क्या होने वाली है, उनका next action क्या होने वाला है, सब कुछ हम आपके person के बारे में जानेंगे, सबसे पहले हम आपके connection की overall energy लेंगे, और six cards लेंगे आपके connection की overall energy के लिए, सबसे पहले है sacrifice, डिस्रिस्पेक्ट, लॉयल हार्ट, मिटिरियलिस्टिक, क्रियेटिविटी, और देन डिसायर, सबसे पहले हैं आपने अपनी ego, अपनी self respect को बहुत जादा नीचे किया, आपके person के लिए आपने बहुत जादा आप कहलें कि उनकी disrespect में भी परदाश्ट की है, विकरज आप उनसे बहुत प्यार करते हैं, ने भी आपके person बहुत जादा materialistic हैं, बहुत जादा evolved भी नहीं हैं, बहुत जादा spiritual भी नहीं हैं, उन्होंने किसी ना किसी तरह आपको disrespect किया है, आप ऐसे कोई किसी creative field में हो सकता है, इस present time में बहुत desire है आपके दिल में आपके partner के लिए, हो सकता है उनके दिल में भी हो, वो चाहते नहीं थे maybe आपको disrespect करना, but maybe उन्होंने आपको hurt किया, कुछ उन्होंने ऐसा कहा, जो उन्होंने नहीं कहना चाहिए था, सो देखते हैं कि उनकी current feelings क्या है, आपके person की current feelings, thoughts क्या है, let's see, आपके person की current feelings or thoughts क्या है, so maybe ये इनसान भी आपके साथ loyal है, बहुत जादा उनके दिल में desire है आपके लिए, but maybe कुछ उनकी financial situation है, जो के एक factor हो सकती है आप लोगों के connection में, let's see, इस present time में, आपके person आपके लिए कैसा feel कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं, cards मैं intuitively निकालूंगी, so maybe ये इनसान आपसे communicate करना चाहा रहे हैं, let's start, oh god, आप देखें, ये card आना ही चाहता था, yes, ये इनसान में भी आपसे communicate करना चाह रहे हैं, या communication से भाग रहे हैं, भी हम देखते हैं बाकी cards हमारे पास आ जाएं, we have king of pentacles, yes, ये जो materialistic का card आया है और फिर king of pentacles, maybe ये इनसान अपनी financial situation की वजह से आपसे बात नहीं कर रहे हैं, आप maybe उनसे commitment के बारे में long term के बारे में सवाल करते हैं, एक stable connection, एक stable future की बात करते हैं, तो ये इनसान उस topic से भागते हैं, confront नहीं करते हैं, the emperor, जिम्मेदारी के लिए ready नहीं है, the hanged man, इस वक्त आप लों का connection stuck है, bottom of the deck पर judgment, सो यहां पर सारे ही star signs है, Aries बहुत strong है, Taurus, Capricorn, Pisces, Cancer, Libra, यह star signs है, Aquarius भी, लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि आपने energy पर focus करना है, अगर energy आपसे match करती है तो बिलकुल आपकी reading है, star signs को लेकर आपने परेशान नहीं होना, energy पर focus करना है, So right now आपके person stuck है, यह connection stuck है, आपके person को बहुत ज़्यादा evolve होने की जरूरत है, बहुत कुछ learn करने की जरूरत है, I feel simply कि यह इंसान इस वक्त जिम्मेदारी नहीं लेना चाह रहे हैं, यह इंसान इस वक्त उनके पास कोई plan नहीं है, future के लिए, आगे के लिए, मुझे यह जरूर नजर आ रहा है कि यह इंसान इनकी intentions आपके लिए true हैं, यह इंसान आपके साथ चलना चाहते हैं, long term चलना चाहते हैं बट उनके पास plan नहीं है, वो इस सारे मौमले पर future के बारे में, आपसे discussion नहीं करना चाह रहे हैं, I feel कि अगर बार-बार उनको konfront कर रहे हैं ने सवालात कर रहे हैं future के बारे में, शादी के मेवी बारे में, Going to some conversation मैं नहीं करना चाहते हैं, वो आपके साथ इस बारे में अभी discussion Czech dass नहीं करना चाहते हैं, I do feel کہ यहाँ पर कोई realization भी हो रही है आपके person को और अगर तो specially आप mail के लिए देख रहे हैं आपके person के लिए realization इतनी ज़्यादा important है उनकी financial situation से जूड़ी है वो यह सोच रहे हैं कि maybe उनकी financial situation इतनी अच्छी नहीं है इतनी strong नहीं है तो वो आपको यह बातें अभी नहीं बताना चाहते हैं maybe वो आपको परिशान नहीं करना चाहते हैं so maybe यह इनसान बहुत practically होकर अब सोचना शुरू हो गए हैं आपके connection के बारे में future के बारे में और उनके लिए यह एक बहुत बड़ी realization है maybe उन्होंने पहले अपनी financial situation और इन सारी चीज़ों के बारे में practical चीज़ों के बारे में नहीं सोचा था और वो आपके साथ relationship में आगे बढ़ते चले जा रहे थे अब उनको यह realization हो रही है कि यह चीज़ें भी बहुत important हैं और उन्हें सोचना पड़ेगा इन सारी चीज़ों के बारे में क्योंकि obviously सिर्फ प्यार ही से जिन्दगी नहीं चलेगी आपके person को यह realization हो रही है इस वक्त super specific messages आ रहे है so I feel कि इसलिए आपके person अगर आपसे इस वक्त बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो uncomfortable है इस topic के उपर वो आपसे अभी discussion नहीं करना चा रहे हैं confront नहीं करना चा रहे हैं आपको वो यह भी सोच रहे हैं कि उनकी life में क्या क्या possibilities हैं वो किस तरह से अपनी financial situation को बहतर बना सकते हैं वो इस पर work भी कर रहे हैं और अगर उन्होंने कोई हल ढूंड लिया तो फिर वो खुद आपसे इस topic के उपर बात करेंगे लेकिन इस वक्त ये इनसान इनको जो realization हुई है वो उनके लिए बड़ी परिशानी की वज़ा बन रही है वो परिशान हो रहे हैं ये सब कुछ realize करके और वो आपसे ये चीज़ें discuss अभी नहीं करना चाहते हैं इसलिए ये इनसान आपसे communicate नहीं कर रहे हैं दूर भाग रहे हैं या communication को short रख रहे हैं आपको feel हो रहा होगा कि जैसे बहुत कम आपसे बात करते हैं आपसे distance पर हैं कुछ ना कुछ अजीब है उनके behavior में जो आपको feel हो रहा होगा और उसका reason यही है कि जो realization आपके person को हुई है उनके लिए ये बहुत tension वाली बात है उनको tension हो रही है और वो इसलिए tension ले रहे हैं because आपके लिए उनकी intentions pure है, true है और वो नुकसान नहीं करना चाहते हैं आपका because ये बहुत आप कहलें ये सारी energies बहुत mature energies है और ये इनसान जिम्मदारी लेना चाहते हैं responsibility लेना चाहते हैं अगर इस वक्त नहीं ले पा रहे हैं इस वक्त नहीं ले पा रहे इस वक्त वो सोच रहे हैं कि resources नहीं हैं अभी वो उस position में नहीं है कि वो जिम्मदारी ले सके लेकिन वो लेना चाहते हैं क्योंकि ये card यहां पर present है so I feel कि desire है उनके दिल में कोशिश भी वो करना चाहते हैं बटा भी इस topic के उपर वो बात नहीं करना चाहते हैं so जहां तक उनकी feelings का तालुक है ये इनसान आपके लिए serious है so I feel कि आपके person अपनी feelings से ज्यादा अपने दिमाग और practical होकर और आपकी खुशी को अपने सामने रखकर चीजों के बारे में सोच रहे हैं so देखते हैं कि आपके person next क्या करने वाले है उनका next action क्या होने वाला है we have all tied up ये है number 23 so again ये इनसान अपनी thoughts में stuck है ये कोई मसला भी हो सकता है जिसमें वो फसे हुए है कोई fight भी हो सकती है so आप देख लीजिए but overall इसका message ये है कि ये इनसान अपनी thoughts में stuck है and with the strategy number 21 again वही message जो मैं आपको पहले दे रही थी वही इसके साथ आ रहा है कि ये इनसान plan कर रहे है ये इनसान सोच रहे है कि इस सारे मसले का क्या हल है वो जिन्दगी को बहतर कैसे बना सकते है क्या possibilities है future के लिए वो खुद से सोचेंगे खुद से strategize करेंगे plan करेंगे फिर आप से इस पर communicate करेंगे so next आपके person planning करते वे नजर आ रहे है plan कर रहे है उनका next action है planning planning कर रहे है वो आप दोनों के relationship के लिए हर चीज सोच रहे है ये इनसान अभी stuck है अपनी thoughts में हो सकता है इस दौरान वो बहुत जादा वही बात है कि आपको time ना दें आप से communicate ना करें आप से नजरें चुराएं you know confront नहीं करना चा रहे है वो आपको इस बात पर so हमारे पास है buy the book and happy happy so they really want कि आप खुश हों वो आपकी खुशी चाहते हैं इसका number 26 है और ये number 11 है numbers देख लीजिए आप से कैसे resonate करते है so with the buy the book again ये दोनों cards भी हमें confirmation दे रहे है ये insan responsibility के साथ चलना चाते है dignity के साथ चलना चाते है fair होना चाते है आपके साथ वो आपके साथ कोई नाइसाफी नहीं करना चाते है traditions को जहन में रखकर rules को you know हर चीज़ को जहन में रखकर बिलकल आपके साथ literally by the book चलना चाते है आपके साथ fair होना चाहते है I feel So, आपकी खुशी चाहते है यह इनसान आपकी well-being चाहते है And of course आपके साथ उनकी भी खुशी है वो बहुत ज़दा आप उनकी जिन्दगी में खुशी लेकर आएं, वो यह सोचते हैं फील करते हैं आपके लिए So next I really feel कि यह इनसान इनकी कोशिश यह है कि वो आपके साथ इनसाफ करें किसी भी तरह इस connection के साथ इनसाफ करें, आपको खुशी दे सकें वो उसके लिए strategy बना रहे है आपके person का next action यह है वो plan कर रहे है आपको खुशी देना चाहते हैं इस connection के लिए wise decision लेना चाहते हैं जो आप दोनों के लिए अच्छा decision हो आप दोनों के हक में बहतर decision हो ऐसा decision लेना चाहते हैं आपके person प्लैनिंग करते हुए नजर आ रहे हैं आपके person वाओ, wedding and it is safe for you to love बहुत clearly शादी वाल पाइल कह सकते हैं आप इसको इनसान आपसे शादी करना चाहते हैं और उसके लिए planning करते हुए दिखाई दे रहे हैं next आपके person का यही action है यह इनसान plan कर रहे हैं आप लोगों की शादी के लिए देख रहे हैं कि क्या possibility है कैसे करना है, क्या करना है और safe रहकर, कि जिसमें खराब भी ना हो relationship कोई misunderstanding क्रियेट ना हो आपके person का next action यही है यह इनसान serious है आपके बारे में, मैंने आपको शुरू में कहा था यह दोनों cards उनकी seriousness के बारे में बता रहे हैं, वो calculate कर रहे हैं हर चीज़ सोच रहे हैं, कैसे होना है क्या होना है, financial situation क्या है, सब सोच रहे हैं जब मैंने यह कहा, तो 11.11 और थे वीडियो में यह आपके लिए sign है So next action आपके person का यही है कि वो plan कर रहे है, strategize कर रहे है कि उन्होंने आपके साथ इस connection को next level पर कैसे लेके जाना है So यह journey आसान नहीं होगी Obviously, कुछ challenges हैं आप लोगों के दरम्यान But वो कोशिश करेंगे कि वो इन challenges को पार कर ले So let's see आपके लिए क्या guidance आ रही है इस पर लिखा है When it comes to matters of the heart There is no right or wrong Every choice you make expands your understanding of life and love So कुछ भी सही और गलत नहीं होता है, जब प्यार के दिल के मौमलात की बात आती है जो भी choice आप लेंगे उसमें आपको नुकसान नहीं होगा आप उसमें grow ही करेंगे आपकी soul growth है हर तरह से So अपने आपको बताया करें कि आप deserve करते हैं प्यार आप deserve करते हैं कि आप खुश रहें आप खुश ही deserve करते हैं खुश रहें चाहे आपकी जिन्दगी में जो भी चल रहा है कोई ना कोई चीज ऐसी हर वक्त आपको मिलेगी अपनी life में कि जिसको लेकर आप खुश हो सकते हैं So be happy आपके लिए ये message है और परिशान नहों और डरें नहीं जो भी आप decision लेंगे जो भी होगा उसमें आप आपका फाइदा ही है Then we have yes and then take action So I really feel with the yes and take action again ये आपके person खुद को prepare कर रहे हैं strategy बना रहे हैं खुद को prepare कर रहे हैं आगे बढ़ने के लिए क्या करना है वही strong message दुबारा से आ रहे है और with these two cards अगर आपके जहन में कोई बात चल रही है कि आप अपने person से reach out करें उन से बात करें कुछ ना कुछ आपके जहन में अगर चल रहा है तो आपसे एक आ जा रहा है कि yes आप उसके उपर action लें जो भी आपके जहन में idea है जो भी आप सोच रहे हैं yes आप उसके उपर action लें आपको उसका फायदा होगा यह बड़ा specific message है देख लीजिए आप से कैसे resonate किया है यह आप लोगों की reading थी group one कुछ भी आपके लिए helpful रहा पसंद आया मुझे ज़रूर बताईएगा comment section में अगर आप नए थे मेरे channel पर like कीजेगा, share कीजेगा और subscribe करना मत भूलिएगा जिन लोगों ने option number two यानि के J2R select किया था Ace of Pentacles के साथ यह आपकी reading है और हम देखेंगे कि आपके person की current feelings क्या है उनकी thoughts क्या है और उनका next action क्या होने वाला है सब कुछ हम जानेंगे सबसे पहले हम आपके connection की overall energy लेंगे और six cards होंगे आपके connection की overall energy के लिए सबसे पहले हमारे पास है fantasy फिर हमारे पास evil eye warrior फिर है soulmate earth and then commitment okay so super specific messages बहुत से messages आ रहे हैं group 2 के लिए I feel एक तो यह कि हो सकता है कि आप earth sign है या earth sign से deal कर रहे हैं Taurus Virgo Capricorn and amazingly आप देखें कि आपने ace of pentacles select किया और यहां पर earth भी आ गया so आपने maybe इस connection के लिए fight करने के लिए बहुत कोशिश की बट आपको लगता है कि इस connection को किसी की नजर लग गई या आपके soulmate थे आप उनसे commitment चाते थे आपने बहुत fight की लेकि नहीं हो पाया और आपको लगता है कि it was just a fantasy या फिर इस fantasy को किसी की नजर लग गई आपको ऐसा feel होता है और मुझे कुछ लोगों के लिए feel हो रहा है कि यह X वाला पायल है यह भी आप अपने X के लिए देख रहे हैं और यह भी हो सकता है कि आपने X के उपर give up कर दिया है लेकिन आपके X ने अभी तक give up नहीं किया है आपके उपर वो चाहिए आपसे बात नहीं कर रहे हैं आपके साथ नहीं है बट वो आपके बारे में सोच रहे हैं वो सोच रहे हैं कि आपने कैसे fight किया था उनके लिए वो सोच रहे हैं कि आप उनसे कैसे commitment मांगते थे वो सोच रहे हैं कि आप उनके लिए कितने अच्छे थे सूपर स्पेसिफिक सो लेट्स सी हो सकता है कि टैरो हमें बिल्कुल इसके opposite energy दे, ज़रूरी नहीं कि ये energy आप से match करे देखते हैं कि ये इनसान आपके लिए कैसा कर रहे हैं इस present time में उनकी feelings और thoughts आपके लिए क्या है उनकी feelings और thoughts आपके लिए क्या है हमारे पास है queen of pentacles, so you see कि ये आपकी energy है, चाहे आप male हो ये female ये इस ये इनसान सोच रहे है आपकी अच्छाई के बारे में आपके साथ गुजरे time वाओ, ace of pentacles आपने ace of pentacles select किया और ace of pentacles आगया and then we have eight of cups bottom of the deck पर वाओ, ace of wands so two aces आगया हमारे पास so ये इनसान आपके साथ एक निया स्टार चाहते है I feel, ये इनसान चलना चाहते है आपके साथ बट भी भी sure नहीं है क्योंकि हमरे पर seven of swords भी है, eight of cups भी अभी भी sure नहीं है कि मुझे करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए, दिल बहुत करता है उनका आपसे बात करने को I feel, ये इनसान आपको committed relationship देने के लिए ready नहीं है बट आपके साथ एक अच्छा वक्त बिताने के लिए ready है, जो के थोड़ी selfish energy है आपके साथ as a friend चलने के लिए ready है passion भी है, you know what I am saying हो सकता है कि ये इनसान उस तरह से आपके साथ अच्छा time बिताना चाहते हूं प्यार भी आपसे करते हूं बट आपसे commit करने के लिए ready नहीं है बिकिस हमार बस देखें commitment का card आया ये एक relationship और commitment के बारे में भी बता रहे हैं ये दोनों cards यहाँ पर Taurus, Virgo, Capricorn है Aries, Leo, Sagittarius है Libra, Gemini, Aquarius Spices, Cancer, Scorpio सारे ही star signs हैं बट Earth sign बहुत ज़्यादा strong है आपसे आपसे कहते हूं आपने energy पर focus करना है अगर energy आपसे match करती है तो बिलकुल आपकी reading है star signs को लेकर आपने परिशान नहीं होना energy पर focus करना है ये इनसान आपके लिए कैसा feel कर रहे है definitely जो बात मैं पहले आपसे कर रही थी वही बात फिर से आ रही है कि ये इनसान आपकी अच्छाई के बारे में आपकी generosity के बारे में सोचते है आप उनके साथ कितने अच्छे रहे आपने कितना invest किया उस connection पर वो इसके बारे में सोच रहे है और I also feel कि ये कोई ऐसे इनसान है कि जो हमेशा से बहुत secretive थे जिनको आप आज तक पूरी तरह से जान नहीं पाए आपको ऐसा feel होता है कि ये इनसान आपके लिए आज भी mystery है ये इनसान आज भी आप इनको figure out नहीं कर पाए कि आखरी ये क्या इनसान थे क्यों मेरी जिन्दगी में आए क्या हुआ हो सकता है I feel कि आपने बहुत दिल से उनके साथ चलना चाहा बहुत आपने invest किया इस connection पर और आपने उनसे कोई revenge लेने का भी नहीं सोचा जिस तरह उन्होंने आप से behave किया I don't know ये messages किस के लिए आ रहे हैं बट बहुत specific है ये वाली reading So ये इनसान ready नहीं है आज भी आपके साथ commit करने के लिए desire है But maybe उनकी जिंदगी के circumstances ऐसे हैं कि वो commit कर नहीं सकते हैं But ये इनसान इनके दिल में आपके लिए spark आपके लिए attraction बहुत ज़्यादा है बहुत ये इनसान attracted हैं आपकी तरफ ये भी हो सकता है कि ये इनसान आपसे next action अभी हम उनका देखेंगे कि क्या है ये इनसान आपसे communicate कर सकते हैं ये इनसान आपसे बात करना चाहेंगे मेभी आपको friendship offer देंगे आपसे कहेंगे कि let's be friends future का भी नहीं पता बट हम दुनों friends बन जाते हैं देखते हैं कि connection कहा जाता है चो थोड़ा सा इस तरह आपको manipulate भी कर सकते हैं ये इनसान के चलो ये इनसान as friend मेरे साथ रहे बस मुसे commitment का जिकर ना करे बट मेरे साथ रहे, मेरी जिन्दगी में रहे because वो आपको उपनी जिन्दगी से बाहर नहीं देखना चाह रहे हैं तो वो आपको रखना चाह रहे हैं अपने साथ जिसमें वो commit नहीं कर रहे थे आपसे as दोस्तों की तरह आपको रखा हुआ था but attraction भी थी दरूदर mixed messages भी थे कुछ इस तरह से नजर आ रहे so ये इनसान बहुत अजीब है कभी आपके साथ बहुत अच्छे कभी एक दम से दूर hot and cold behavior अजीब है ये इनसान I really feel बड़ी अजीब सी energy है so मैं ये नहीं कहूँगी कि यहाँ पर love है या कुछ इस तरह से कुछ feelings romantic हो सकती है but attraction काफी ज़्यादा नजर आ रही है so देखते हैं कि ये इनसान इनका next action क्या होने वाला है उनका next action क्या होने वाला है cards मैं intuitively लूँगी उनका next action क्या हो सकता है उनका next action so हमारे पास है the thinking man number 46 and फिर है हमारे पास woman holding a heart number 44 so they are thinking वो ये सोच रहे हैं कि अभी भी आपके दिल में उनके लिए प्यार होगा या नहीं अभी भी आप उनसे प्यार करते हैं या नहीं और वही message जो में पहले आपको दे रही थी कि वो ये सोचते हैं अभी भी कि आपने उनने कितना प्यार दिया आप उनके साथ कितने अच्छे थे आपने कितना इन्वेस्ट किया इस connection पर आपने अपना time दी आपनी energy दी मेभी आप मेंसे कुछ लोगों ने financially भी उन्हें support किया ये specific message था because I really feel कि आप मेंसे किसी ने financially इन्वेस्ट भी किया maybe आप उनको बहुत सारे gifts देते थे उनके लिए बहुत ज़ादा effort करते थे कुछ इस तरह का हो सकता है और ये इनसान सोचते हैं उसके बारे में अगर आप ये सोच रहे हैं कि उन्होंने कभी नहीं सोचा है वो सोचते हैं वो सोच रहे हैं कि आपने जो जो efforts की हैं इस connection के लिए और अब वो शाहिद ये चीज़ें खो चुके हैं इसलिए वो दुबारा पाना चाहते हैं वो सब कुछ आपकी attention, आपकी investment, हर चीज़ वो वापस पाना चाहते हैं थोड़े selfish energy है और अजीब भी है ये इनसान आपको वापस पाना चाहते हैं they really want you back let's see ये इनसान और क्या सोच रहे हैं इनका next action क्या होने वाला है तो फिलहाल तो जैसे हम ने देखा सोच रहे हैं आपके बारे में आपके प्यार के बारे में आपकी efforts के बारे में कोई action लेंगे या नहीं let's see so हमारे पास है regeneration number 46 इसका भी number 46 है and then truth be told number 14 so maybe ये इनसान आपको कुछ बताना चाहते हैं अगर तो ये कुछ लोग के दर में unconfessed situation थी mixed messages थे आपके person ने आपको बोला उन्हें प्यार नहीं हैं वो सिर्फ दोस्त है अगर complicated इस तरह की situation थी I really feel कि ये इनसान आपके पास वापिस आना चाहते हैं और maybe आपको अपने feelings की सचाई बताना चाहते हैं कि वो actual में आपके लिए feel क्या करते थे या अब वो आपके लिए feel क्या करते हैं कुछ ना कुछ है जो उन्होंने आपको पहले नहीं बताया था जो आपके लिए maybe mystery था कुछ questions थे आपके जिनका वो जवाब आपको देना चाहते हैं ये इनसान आपसे communicate करना चाहते है truthful communication maybe अब आपके दिल में कोई desire नहीं है आपसे माफ़ी मांगना चाहते है truthful communication wow we have separation definitely आप लोग separation में है ये आपके x मुझे बहुत feel हो रहा है कि किसी के x है नहीं भी हैं तो आप लोग इस वक separation में हैं और ये इनसान आपसे माफ़ी मांगना चाहते है अपने past behavior के लिए और आपसे कहना चाहते हैं कि उन्होंने learn किया है literally spilic है forgiving and learning ये भी हो सकते है कि ये इनसान कुछ चीजों पर अपने आपको खुद माफ़ नहीं कर पाए है कुछ चीज़ें जो उन्होंने की है उसके लिए अपने आपको भी माफ़ खुद नहीं कर पाए है so ये इनसान आपसे माफ़ी मांगना चाहते है अपने past behavior के लिए और मुझे लग रहा है कि ये इनसान आपसे contact करेंगे ये जो भी इनसान है ये आपसे contact करेंगे और फिर obviously जो आपका decision होगा वो तो आपकी free will है but I can see कि ये इनसान आपसे communicate करेंगे इनका next action यही होने वाला है कुछ discuss करना चाहते है वो आपसे कोई दिल की बात करना चाहते है I don't know वो क्या चीज़ है हो सकता है उनके दिल पर कोई बोज हो हो सकता है वो आपको जिंदगी में वापस लाना चाहते है हो सकता है वो अपनी feelings कुछ भी हो सकता है यह but कुछ वो आपको बताना चाहते है कुछ कहना चाहते है आपसे So इस पर लिखा है Trust Transformation occurs through acceptance Once you accept the current situation it will automatically transform So यह message उन लोगों के लिए है जो इस connection को चाहते है कि वर्क करें आप trust रखें और जब आप accept कर लेंगे अपने current situation को तो यह situation automatically change होगी transform होगी And next look inside yourself Examine what is causing you to feel this way So अगर आपके अंदर कोई emptiness है कोई anger है या resentment है कुछ भी आपके अंदर है अपने आपसे पूछें कि आप क्यों ऐसा feel कर रहे हैं और उसको फिर आप heal करें So maybe आपको अभी भी कुछ आप में से कोई एक दो लोग ऐसे हो सकते हैं जो अभी भी इनको वापस पाना चाहते हैं और आपके अंदर एक empty नैस है और आपको समझ नहीं आ रहा कि क्यों है So maybe आप इस connection पर अभी भी work करना चाहते हैं अपने आप से पुछें आपके आप क्यों ऐसा feel कर रहे हैं जो भी आप feel कर रहे हैं और फिर उसका हल तलाश करें और हल आपको फिर मिल जाएगा So इस पर लिखा है You are ready So इसका मतलब यह है कि आप ready हैं आगे बढ़ने के लिए जिन्दगी में move on करने के लिए And next we have romance So maybe आपकी जिन्दगी में कोई नई opportunity आने वाली When it comes to romance यह भी हो सकता है कि यह इंसान आपकी जिन्दगी में Obviously जैसे हम देख रहे हैं कि आपसे communicate करेंगे हो सकता है यह इंसान आपसे अपनी feelings literally Confess करेंगे और आपसे कहेंगे Let's be friends again But इनके दिल में romantic feelings भी होंगी आपके लिए हो भी सकता है कि यह अपनी romantic feelings आप से share कर ले But कहीं न कहीं एक selfishness मुझे नजर आ रही है So be very careful जब यह इंसान वापस आपकी जिन्दगी में आएंगे बड़ा calculated होकर बड़ा सोच कर आप इनके साथ चलिएगा यह बड़ा strong एक message आर Excuse me So I do feel कि यह इनसान आपकी तरफ आने के लिए खुद को prepare कर रहे है I feel यह आप से ज़ादा आपके person के हवाले से message है कि वो ready है आप तक अपनी love offer लेकर आने के लिए So यह आप लोगों की reading थी group 2 कुछ भी आपके लिए helpful रहा पसंद आया मुझे ज़रूर बताईगा comment section में अगर आप नए थे मेरे channel पर like कीजेगा share कीजेगा और subscribe करना मत भूलिएगा जिन लोगों ने option number 3 यानि कि S to Z select किया था Ace of Wands के साथ यह आपकी reading है और हम देखेंगे कि आपके person की current feelings उनकी thoughts उनका next action क्या होगा सब कुछ हम जानेंगे सबसे पहले हम आपके connection की overall energy देखेंगे 6 cards होंगे आपके connection की overall energy के लिए Let's start सबसे पहले हमारे पास है transformation Stand your ground Lesson True love Wow Next is insecurity And moving on So हो सकता है कि आपके person यह feel करते हैं कि जब से आप उनकी जिंदगी में आया है उनकी life transform हो रही है वो change हो रहे है हो सकता है उनकी जिंदगी में past में कुछ negative experiences थे जिनकी वज़ा से वो strong रहने की कोशिश करे उन्होंने lesson लिया है और उनसे move on करना चाहते हैं अपने past से move on करना चाहते हैं बढ़ स्टिल वो आपसे प्यार करते हैं This is true love And they feel really insecure के कहीं वो आपको खोना दें Because उनके past experiences की वज़ा से They feel insecure So let's see यह इंसान इस वक्त आपके लिए कैसा feel कर रहे हैं हो सकता है कि आप भी थोड़ा सा insecure feel करते हूं इस connection को लिएकर Because आपके लिए connection important है आप इस connection को खोना नहीं चाहते हैं So यह भी हो सकता है कि इस connection में आप दोनों के लिए कोई lesson भी है कुछ ना कुछ आप दोनों सीख रहे हैं इस connection से So देखते हैं आपके person की current feelings और thoughts आपके लिए क्या है फिर उनका next action देखेंगे उनकी current feelings और thoughts So we have nine of wands वाव Ace of cups फिर है हमारे पस the moon Five of pentacles वाव यह insecurity And then bottom of the deck पर हमारे पस है 10 of wands So हमारे पस है Aries, Leo, Sagittarius Pisces, Cancer, Scorpio Taurus, Virgo, Capricorn लेकिन आपने focus करना है energy पर अगर energy आप से match करती है तो बिलकुल आपकी reading है Star Signs को लेकर आपके परिशान नहीं होना है So I feel कि आपके person थोड़े से, थोड़े नहीं बलके काफे ज़दा इनकी personality complicated लगती है I feel कि यह इनसान बहुत ज़दा expressive नहीं है इनके दिल में आपके लिए बहुत feelings है, बहुत emotions है This is true love Because we have this Ace of Cups यह true love है, यह unconditional love का card है Pure feelings है यह And overflowing emotions है But with the moon energy यह इनसान छुपाते है यह इनसान थोड़े से guarded है वही बात आगी I really feel यह message बड़ा strong है कि वो अपने past experiences की वज़ा से थोड़े से guarded है बिल्कुल 100% open नहीं होते है बहुत सी feelings और emotions वो अपने अंदर छुपा के रखते हैं वो नहीं बताते हैं आपको But this is very clear कि यह इनसान आपसे बहुत प्यार करते हैं और insecure है insecure होते हैं कहीं फिर से पुराना cycle repeat नहीं हो insecure होते हैं कि आपको कहीं खोन ना दे बहुत insecure हैं आपके लिए वो बिल्कुल भी खोना नहीं चाहते हैं आपको बहुत अकेला बहुत खालिपन महसूस होगा उन्हें So I feel कि आपके person के ओपर बहुत सी responsibilities है या आप यूं कहलें कि उनके past का past baggage है past trauma है जो अभी तक उनोंने अपने साथ रखा हुआ है जो ज़रूरी नहीं है उनको carry करना ज़रूरी नहीं है ऐसा burden carry किया हुआ है उनोंने इसको अपने साथ रखना जरूरी नहीं है उसे गिरा देना उनके लिए बहुत important है इस वक्त सो आपके person धीरे धीरे learn कर रहे हैं इसलिए transformation का card आया था विकिस ये इनसान आइस्ता आइस्ता सीख रहे है change हो रहे है, learn कर रहे है lesson, you know, learn कर रहे है कि जो चीजें अभी तक उन्होंने अपने साथ रखी हुई है अपने past से, उनकी अप कोई जरूरत नहीं है अब उन्हें छोड़ देना चाहिए उन्हें अपने जहन से निकाल देना चाहिए so I feel कि ये इनसान थोड़े से complicated है थोड़ा सा आप कभी कबार में भी आपको भी feel होता होगा कि आप understand नहीं कर पारे it's a struggle कि इस इनसान को मैं कैसे समझू हूँ, right so उसका reason है कि इनसान अपने आप से भी थोड़ी fight कर रहे है काफी चीज़ें हैं जो उनके जहन में चलती रहती हैं जो वो आप से discuss नहीं करते हैं but ये चीज, they really want कि ये चीज़ आपको पता हो कि वो आप से प्यार बहुत करते हैं वो आप से unconditionally प्यार करते हैं so this is true love, ये इनसान truly आप से प्यार करते हैं but डरते हैं, insecure हैं और share नहीं करते हैं अपनी feelings share नहीं करते हैं so हम five of pentacles को clarify करते हैं कि five of pentacles यहाँ पर क्यों है वैसे तो I really feel किया उनकी insecurity के बारे में बता रहा है but let's see, हो सकता है आप में से कुछ लोग separation में हो we have the tower yes, ये इनसान डरते हैं ये इनसान बहुत डरते हैं कि जो आप लोगों ने एक plan बनाया है maybe आप दोनों ने मिल कर यह जो कहलें कि टावर बनाया खयालात का खाबों का future की planning की और एक टावर बनाया maybe इनसान insecure है कि ये टूट ना जाए ये जो dream है आप लोगों का ये टूट ना जाए ये खराब ना हो जाए इसमें कोई दरार ना आ जाए जो tower आप लोगों ने मिल के बनाया so ये इनसान insecure है कि ये foundation कहीं गिर ना जाए जो आप दोनों ने बनाई है जो आप दोनों ने खाब सजाएं सब खराब ना हो जाए इसलिए insecure हैं इनसान बहुत insecure है 10 of wands को भी clarify कर लेते हैं हमारे पास से the hanged man so yes ये इनसान सोच रहे है it's a pause for a new perspective so ये एक बड़ा positive card is the hanged man बड़ा spiritual है so ये आपके person को realization हो रही है कि ये जो भी burden उन्हों उठाया हुआ है ये ज़रूरी नहीं है उन्हें इसको गिरा देना चाहिए वो realize कर रहे हैं ये बाद this is very nice ये हमारे पर से indication आ रहा है कि ये इनसान इनको realization हुई है कि मुझे अब past के बारे में हर वक्त नहीं discuss करना चाहिए या मुझे सोचना नहीं चाहिए हर वक्त उसके बारे में अब मेरा ये जिन्दगी का एक नया chapter शुरू हो रहा है अब मेरी जिन्दगी की एक नहीं शुरुआत है right सो वो कोशिश कर रहे हैं चेंज होने की transform हो रहे हैं आपके person सो कुछ challenges हैं जो अपने अंदर ही उनके चल रहे हैं जिने वो पार करना चाहते हैं और जिनसे आगे वो बढ़ना चाहते हैं सो वो पुरी कोशिश कर रहे हैं और उनको हर चीज realize भी हो रही है और आपके person insecure हुए में कि कहीं उन्होंने आपको खो तो नहीं दिया इस लड़ाई में हमेशा के लिए So we have the sun and all tied up So ये इनसान अपनी thoughts में stuck हैं But I really feel कि वो ये सोचते हैं कि आप उनकी जिन्दगी में बहुत ज़दा happiness लेकर आए हैं I also feel कि इनसान आपके उपर stuck हैं आप उनकी खुशी हैं आप उनकी जिन्दगी में बहुत ज़दा happiness लेकर आए हैं इनसान आपके उपर stuck हैं I really feel So maybe इनसान सोच रहे हैं कि आपको कैसे happiness दें Let's see उनका next action क्या होने वाला है उनका next action क्या होने वाला है We have milk and honey and here and now यह है number 32 और यह है number 51 So I really feel कि आपके person present रहने की कोशिश करेंगे with this here and now क्योंकि वो past के बारे में बहुत सोचते हैं Future का भी उनको tension होता है So यह एक overthinker हैं basically जिनके साथ आपका relation है But वो आप positivity पर focus करना चाहते हैं इस connection की The sun, milk and honey यह I think 10 of pentacles है यह 10 of cups है So I feel कि यह इनसान अब happiness पर गौर करना चाहते हैं Next Present रहना जाते हैं आपके साथ हर moment को खुबसूरत बनाना चाहते हैं जीना जाते हैं हर moment को So I really feel यह इनसान learn कर रहे हैं Next कि उन्होंने आपके साथ हर लम्हे को खुबसूरत बनाना है वक्त को अच्छे से बिताना है Past के बारे में सोच सोच कर आपको और खुद को परेशान नहीं करना है I really feel कि यह lesson learn कर रहे हैं आपके person इस present time में और जो भी उनके past traumas हैं वो आपके उपर project नहीं करना चाहते हैं इस connection को harm नहीं करना चाहते हैं उन सारे experiences की वज़ा से यह lesson आपके person learn कर रहे हैं Next So we have honeymoon and heart to heart conversations I really feel कि यह इनसान में भी यह plan कर रहे हैं कि वो आपके साथ कहीं पर travel करेंगे आपके साथ time बिताएंगे और फिर उस दौरान आपके साथ दिल की बाते करेंगे आपके साथ एक अच्छा time spend करने के बारे में सोच रहे हैं यह इनसान plan कर रहे हैं उनका next action यही हो सकता है बलके clearly यही नज़र आ रहा है आपके साथ वो बातें करना चाह रहे हैं दिल की बातें आपके साथ अपने experiences में भी share करना चाहते हैं आपके साथ travel करना चाहते हैं यह इनसान plan कर रहे हैं आपके साथ travel का let's see आपके लिए क्या message आ रहा है इस card पर लिखा है secret admirer someone has deeper feelings for you than they are letting on यह इनसान आपके लिए बहुत significantly feel करते हैं जितना वो आपको बताते हैं। उस से कहीं ज़्यादा यह इनसान आपको admire करते हैं आपसे प्यार करते हैं क्यूंकि मैंने जैसा आप शेशुरू में कहा था यह इनसान बहुत ज़्यादा expressive नहीं है आप देखें हमरे पर साथ ही card आ गया So, ये इंसान जितना आपको बताते हैं, उससे कहीं ज्यादा ही आपके लिए फील करते हैं And next is balance Love is not always about agreeing just for the sake of it A great relationship is one that both supports and challenges So, I really feel कि ये इंसान बैलन्स लाना चाहते हैं इस connection में So, ज़रूरी नहीं होता कि आप हर बात पर एक दूसरे से agree करें प्यार में कभी कबार challenges भी होते हैं So, ये ही एक balance है, right? So, I do feel कि ये इंसान balance लाना चाहते हैं इस connection में और ये इंसान आपसे बहुत प्यार करते हैं Let's see, two more cards So, ये इंसान आपके साथ वक्त बिताने का सोच रहे हैं आपके साथ travel का सोच रहे हैं जहां पर वो आपसे बाते करेंगे अच्छा time spend करेंगे So, इस पर लिखा है look for a sign and yes So, maybe आपके person आपकी तरफ से किसी sign का wait कर रहे हैं या आप उनकी तरफ से किसी sign का wait कर रहे हैं और आपको sign मिलेगा और ये connection progress करेगा अगर आप लोग इस वक्स separation में हैं ये दो cards उन लोगों के लिए आए जो separation में है आपके person की तरफ से बेभी आपको कोई sign मिलेगा I don't know वो किस शकल में मिलेगा बट कोई sign देंगे वो आपको मुझे clearly आपसे communicate करते वे नजर नहीं आ रहे पिर आइस्ता आपकी बातचीज चुरू होगी और ये इंसान आपके साथ कहीं पर travel करेंगे आपको ले कर जाएंगे ये मुझे situation आप लोगों की बनती हुई नजर आ रही है ये आप लोगों की rating थी group 3 कुछ पी आपके लिए helpful रहा पसंद आया मुझे आप जरूर बताईएगा comment section में अगर आप नई थे मेरे channel पर like कीजेगा share कीजेगा subscribe करना मत भूलिएगा सो जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आपकी जिन्दगी में आप जो भी manifest करना चाहते है new love, true love आपकी जिन्दगी में जरूर manifest हो और जरूर होगा क्योंकि you are worthy of love and you are lovable अपने आपको यह जरूर बताया करें अपना धिर सारा ख्याल रखिएगा I'll see you in my next video Till then, love you lots Bye Bye